आज मैं आपसे शेयर करूंगी वनीला कस्टर्ड की रिसाइब जो के बहुत बन जाता है बहुत सह लोगों ने बूच्छा था किस तरीके से बना सकते हैं बहुत सह लोग कहते हैं कि कस्टर्ड बनाते हुए कुछ में स्टेक्स होती हैं जिसके वज़े से गुठलियां पर जाती हैं तो इसलिए मैं आज आपको पॉफेक्ट रिसाइब बताऊंगी बहुत इजी रिसाइब है वनीला कस्टर्ड की या कोई भी कस्टर्ड बना सकते हैं मैं यहां पे वनीला कस्टर्ड की रिसाइब आप शेयर करें हूँ बहुत इजी रिसाइब है वीडियो को एंटक देखेगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करके शेयर भी कर लिजएगा यह देखें बहुत मज़े का वनीला कस्टर्ड है इसकी रिसाइब की तरफ चलते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने लिनी एक पतीली साफ सुत्री उसमें हमने एड़ करना है एक ग्लास दूद एक ग्लास दूद हम एड़ करेंगे उसके बाद हम थोड़ा सा दूद हमने अलैदा कर लिया है कस्टर्ड को मिक्स करने के लिए और अब एक ग्लास दूद है उसके मैंने जो है वो दो चम्माच चीनी आड़ कर दी आप अपने हिसाब से शुगर आड़ कर सकते हैं बिकाज और मैं बहुत कम चीनी कर इस्तमाल करती हूं तो इसलिए मैंने स्फिर दो चम्माच चीनी आड़ की है बिकाज ग्लास दूद है अब हमने क्या करना है इसको मिक्स करते रहना है और चूले की आंच जो है बिल्कुल दर्म्यानी रखनी है बिल्कुल मीजिम फ्लेम पे हमने रखना है यह मैंने निकाल लिया था थोड़ा सा दूद इसमें हम एट करेंगे दो से तीन चमत कस्टरट पाउडर के यह वनीला कस्टरट मैंने यूज किया है आप कोई भी फ्लेवर ले सकते है जो आपको पसंदो इसको थोड़ा थोड़ा करके हमने मिक्स करना है और अच्छे से इसको मिक्स करना है ताके इसका जो है कोई भी जर्रा रहना जाए बिल्कुल अच्छे से यह मिक्स हो जाए इस तरीके से हमने इसको चेक करते रहना है कि तकरीबन यह मिक्स हो चुका है या नहीं जब आप देखें कि बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है तो हमने क्या करना है इसको एड़ करना है मिल्क में जो मिल्क हमने चूले पे रखा हुआ है हम उसमें एड़ करेंगे लेकिन अराम अराम से थोड़ा थोड़ा करेंगे ये देखें ये मिल्क हमने रखा हुआ था इसमें बॉइल आ चुका है चीनी हल हो चुकी है इस तरीके से बिल्कुल चीनी हलो चुकी है हमने फिर भी इसको थोड़ा सा चम्मच चलाने के बाद थोड़ा थोड़ा करके हमने कस्टर्ड मिल्क जो है वो एड़ कर लेना है इसमें थोड़ा थोड़ा हम एड़ करेंगे और चम्मच चलाते रहेंगे तो यह देखें हमने थोड़ा थोड़ा करके यह एड़ कर दिया है इसको हमने mix करते रहना है चमच को हमने चलाते रहना है low flame पे नहीं करना हमने medium flame पे हमने इसको पकाना है high भी नहीं करना बिकास फिर दूज जो है बहुत जादा dry हो जाएगा तो इसलिए हमें इसको medium flame पे पकाना है, ये देखें अब ये गाड़ा होता जा रहा है। आपको जितना इसको गाड़ा करने आप उतना कर सकते हैं तो यह देख सकते हैं, मैंने इसको इतना इतना गाड़ा किया है और यह कस्टर तयार हो चुका है, आप इसको किसी भी अच्छे से बाउल मे एट करें इसको आप जिस तरह से टॉपिंग करना चाहें आप वैसे कर सकते हैं फ्रिज में रखें ठंडा करें और फिर आप इसको खाएं बहुत यमियस्ट कस्टड तयार हो जाता है बहुत मज़िका होता है बहुत इजी रिसाइप है कोई इसमें बहुत जादा इंग्रीडियंट्स बहुत आराम से मज़िकी रिसाइप है आप इस तरह से कोई भी कस्टड बना सकते हैं आप कस्टड का कुछ भी कर सकते हैं आप इसमें जैली एड़ कर सकते हैं आप केक सैट कर सकते हैं फ्रूट सैट कर सकते हैं आप कुछ भी बना सकते हैं इससे बहुत यमियस्ट है और ब लोगों में खुशियां बाटे, शुक्रिया, अल्ला हाफिज जखतो बाटे, शुक्रिया थीघए, अजुक्रिया थारो, ओखतो शुक्रिया, इन्हाए्टूझ, शुक्रिया। प्यूज